नमस्कार, आप live cities देख रहे हैं। मैं हूं गरिमा भारती। आज हम एक खास विषय पर चर्चा करने बैठे हैं। विषय बिहार की शिक्षा का है, राजधानी पटना की शिक्षा का है। कुछ ही दिनों पहले इंटर का रिजल्ट सामने आया। लोग काफ़ी खुश हुए कि बिहार की बेटियां काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रही हैं। तीनों ही स्ट्रीम्स में बेटियां टॉप कर गई और खुशी की बात भी है, लोगों को खुश भी होना चाहिए। लेकिन जिस विषय में हम चर्चा करने जा रहे हैं उसके बारे में सोचकर आप भी थोड़े गंभीर हो जाएंगे। और इस मसले को लेकर बीते दो तीन दिनों से हमारे सीनियर जर्नलिस्ट ज्ञानेश्वर भी काफ़ी गंभीर हैं। जिस विषय में हम चर्चा करने जा रहे हैं, आप दो तीन दिनों से कह रहे थे कि काफ़ी गंभीर मसला है।
बिल्कुल।
लोग कहते हैं कि अगर आपको पढ़ाई लिखाई अच्छी करनी हो, चाहे कोई भी स्टेट हो, आप उसके कैपिटल में चले जाइए, राजधानी में चले जाइए, हर सुविधा, अच्छी पढ़ाई, क्वालिटी ऑफ एजुकेशन मिलता है। लेकिन इस बार के इंटर के रिजल्ट में जो टॉपर्स की लिस्ट आई है उसमें राजधानी पटना का कोई भी स्कूल का नाम नहीं है। क्या ये बड़ी चिंता का विषय है?
देखिए गरिमा, ये बहुत ही गंभीर मसला है और मुझे लगता है कि इस मामले में प्रत्येक बिहारवासी को सोचना चाहिए।
जी।
और जब हम चर्चा कर रहे हैं आज तो होली का अगला दिन है।
जी।
होली में बहुत सारे लोग घर भी आए होंगे जो दूसरे प्रदेश में रहते हैं, दूसरे देश में रहते हैं, उनके लिए भी यह चिंता का विषय होना चाहिए।
बिल्कुल।
देखिए, बिहार में शिक्षा का पतन या स्कूलों का पतन लालू यादव के ज़माने में हुआ, ये बात सही है।
जी।
चरवाहा विद्यालय की परिकल्पना लेकर आए, न चरवाहा विद्यालय ठीक से बना और न सरकारी स्कूल ठीक से चले, सब कुछ बर्बाद हो गया। लेकिन सिर्फ इस आधार पर हम नीतीश कुमार को भी बकस नहीं सकते।
बिल्कुल।
नीतीश कुमार ने भी स्कूलों को बचाने के लिए क्या किया, यह एक गंभीर प्रश्न है। देखिए, क्वांटिटी और क्वालिटी, स्कूलों में हमने छात्रों की संख्या बढ़ा दी, छात्राओं की संख्या बढ़ा दी, पोशाक दे दिए, हाँ, स्कूलों की भी संख्या बढ़ा दी, लेकिन क्वालिटी एजुकेशन कहाँ गया?
स्कूलों की भी संख्या बढ़ी। जी।
और जिस विषय की ओर आप मुखातिब हैं, पटना के स्कूलों का, देखिए मैं तो सरकारी स्कूल का प्रोडक्ट रहा हूँ, पटना के पास ही फतुहा, लेकिन मैं पटना के एक बड़े स्कूल Miller School का गवाह भी रहा हूँ।
बिल्कुल।
वहाँ मैंने पढ़ाई नहीं की है,
अच्छा।
लेकिन वो दौर भी हमने देखा है नब्बे के पहले तक।
हम्म।
पटना में तब भी Don Bosco, Saint Michael, Saint Xavier, Notre Dame आदि स्कूल थे, लेकिन ये स्कूल्स जो थे ये एक अलग क्लास का स्कूल था।
जी।
और दूसरी ओर उनसे मुकाबला करने के लिए Patna collegiate, Patliputra, Miller high school, Patna high school, Bankipur girls school, Gadaribagh girls school, ऐसे स्कूल्स भी थे, सरकारी स्कूल्स।
जी।
और हमने वो दौर देखा है कि जब इन स्कूलों में दाखिले के लिए मुख्यमंत्री के यहाँ से पैरवी होती थी। मुख्यमंत्री को पैरवी करते मैंने स्वयं देखा है। लेकिन आज उन स्कूलों की स्थिति क्या है? हम सिर्फ टॉपर्स की बात कर रहे हैं। देखिए, अब तो अखबारों में रिजल्ट छपते नहीं हैं, इसलिए आपको ये पता नहीं चलता है कि इन स्कूलों के कितने बच्चों ने फर्स्ट डिवीज़न किया, कितने बच्चे सेकेंड डिवीज़न हुए और कितने बच्चे फेल हो गए।
बिल्कुल।
लेकिन टॉपर्स में एक भी नहीं। आपने कहा कि बच्चियों ने टॉप किया, खुशी की बात है, बिल्कुल खुशी की बात है। आपने कहा कि ग्रामीण परिवेश के बच्चे टॉप कर रहे हैं, यह भी खुशी की बात है। लेकिन इसका मतलब ये कदापि नहीं है कि पटना के स्कूल गंगा में डूब जाएं और गंगा में डूबने जैसी स्थिति ही हो गई है। मुझे वो दौर भी याद है कि पटना के स्कूल्स में हेडमास्टर्स, प्रिंसिपल्स वे ही होते थे जो जिलों के स्कूलों में या ग्रामीण क्षेत्रों के स्कूलों में अच्छा काम कर रहे होते थे। और उन स्कूलों की पहचान जिनके नाम हमने आपको लिए, Patliputra school, Patna high school, Patna collegiate school, Bankipur girls school, इन स्कूलों के प्रिंसिपल्स पूरे बिहार में जाने जाते थे।
जी।
और पुराने दौर के जो बच्चे हैं इन स्कूलों के, वे आज भी स्कूल के साथ अपने प्रिंसिपल्स का नाम लेते हैं,
और काफ़ी जाने माने लोग इन स्कूलों से पढ़कर निकले।
बिल्कुल निकले हैं। लेकिन आज क्या रह गया? न स्कूलों की बिल्डिंग सही है, न पढ़ाई सही है। तो मैंने कहा कि देखिए, ग्रामीण परिवेश के बच्चे अच्छा कर रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि पटना के स्कूल्स डूब जाएं।
बिल्कुल।
और जब आप कभी टॉपर्स की लिस्ट की बात करती हैं तो मैं तो ये नहीं कहता कि जिनके नाम आप देख रहे हैं, सिमुलतल्ला तो खैर इस अपवाद है, बहुत सारे बच्चे टॉपर्स इस की लिस्ट में वे भी होते हैं जो इन सरकारी स्कूलों में पढ़ नहीं रहे होते हैं, वे प्राइवेट स्कूल्स में पढ़ते हैं और इन स्कूलों के माध्यम से परीक्षा का फॉर्म भरते हैं, सेंटअप होते हैं और परीक्षाएं देते हैं।
जी।
तो पटना के स्कूल्स की इतनी बुरी स्थिति हो गई जिसकी कल्पना हम और आप नहीं कर सकते हैं। देखिए, जब हम इस बात की चर्चा करते हैं कि तब मुख्यमंत्री दाखिले की पैरवी करते थे, शिक्षा मंत्री दाखिले की पैरवी करते थे, और तब पटना के सरकारी स्कूलों में दाखिले के लिए एडमिशन टेस्ट हुआ करते थे और बड़ी लंबी लाइन लगती थी।
यानी कि वज़न क्वालिटी ऑफ एजुकेशन के लिए था स्कूलों का।
बिल्कुल उनकी पहचान क्वालिटी ऑफ एजुकेशन के लिए थी।
जी।
लेकिन आज कुछ नहीं बचा।
और आप जब इसकी चर्चा करेंगे क्यों नहीं बचा?
बिल्कुल, कारण क्या है कि अचानक से अगर दिल्ली की हम बात कर लें तो दिल्ली के सरकारी स्कूलों की जी।
नहीं, दिल्ली के सरकारी, देखिए दुनिया में यदि भारत की हम बात करें, सरकारी स्कूलों के मामले में कहीं क्रांतिकारी परिवर्तन हुआ है तो वो दिल्ली के स्कूलों में हुआ है।
हम्म।
उनके स्कूल भी खराब हो चुके थे, लेकिन अरविंद केजरीवाल और मनीष सिसोदिया बधाई के पात्र हैं कि उन्होंने सरकारी स्कूलों की दिल्ली में न सिर्फ इमारत सुधारी है, बल्कि उनके स्कूल्स जो हैं अब प्राइवेट स्कूल्स को कम्पीट कर रहे हैं, उन्हें चुनौती दे रहे हैं।
बिल्कुल। क्वालिटी ऑफ एजुकेशन के मामले में भी।
बिल्कुल बिल्कुल, और रिजल्ट्स बेहतर दे रहे हैं।
लेकिन बिहार में ऐसा क्या है, जब हम बिहार की बात करते हैं, इतिहास की बात करते हैं तो इसे ज्ञान की भूमि बताते हैं, लेकिन वहीं की राजधानी पटना की बात कर लेते हैं तो इंटर में कहीं पर अच्छा स्थान ही नहीं ले पाया। अभी मैट्रिक का रिजल्ट आना तो खैर बाकी ही है।
देखिए, मैं जो बात कर रहा था कि नब्बे के पहले बड़े लोग पैरवी करते थे, तो जब पैरवी होता था तो उनमें बड़े लोगों के बच्चे भी स्कूलों में दाखिला लेने के लिए आते थे।
जी।
Miller School जहाँ है बीरचंद पटेल पथ पर, वहीं आसपास में विधायक फ्लैट, एमएलए फ्लैट भी हुआ करता था, मंत्री भी रहते थे।
जी, एमएलए।
उनके बच्चे भी इसी सरकारी स्कूल में पढ़ते थे। आपको यह भी पता है कि लालू यादव भी इसी स्कूल में पढ़े हैं। लेकिन आज आप पटना के स्कूलों में जाकर देख लें, आईएएस और आईपीएस की बात तो छोड़ दीजिए गरिमा, डिप्टी कलेक्टर और डीएसपी की बात तो छोड़ दीजिए गरिमा, कोई सेक्शनल ऑफिसर का बच्चा भी इन सरकारी स्कूलों में आपको पढ़ता हुआ नहीं दिखाई पड़ेगा।
कर्मचारी के बच्चे भी नहीं पढ़ना चाहते हैं आजकल कोई।
नहीं पढ़ना चाहते हैं, नहीं पढ़ना चाहते हैं।
जी।
तो फिर जब सरकार का मोहभंग, सरकार के मोहभंग का मतलब है कि जो सरकार में काम करने वाले लोग हैं, जब उन्होंने ये मान लिया कि हमारे बच्चे इन स्कूलों में पढ़कर अच्छे नहीं बन सकते हैं, हाँ, उनके द्वारा संचालित स्कूल, तो फिर ये स्कूल जिंदा कैसे रहेंगे?
उनके द्वारा संचालित स्कूलों में ही। जी।
और जिंदा रखने की कोशिश भी हम नहीं करते हैं, और कोई कोशिश करता भी है तो उसकी मदद में हम नहीं खड़े होते हैं। मुझे ये कहने में संकोच नहीं है कि स्कूल और शिक्षक राजनीति का अखाड़ा बने हुए हैं और इसने बिहार को डुबोया है।
बिल्कुल।
आप जब बिहार की स्थिति देखेंगे गरिमा, मेरे जैसे लोग तो बहुत ही चिंतित होते हैं कि कोई भी परिवार जो हंसता मुस्कुराता है और थोड़ी संपन्नता आ गई है तो उनके बच्चे जहां कहीं भी पढ़ें, बारहवीं के बाद वे बिहार के बाहर जाना चाहते हैं और बाहर जाने के बाद वे बिहार बाहर बिहार आना नहीं चाहते हैं, हाँ, लौटना नहीं चाहते हैं।
काम भी वही करना चाहते।
हालांकि बिहार से कम पैसे उन्हें मिल रहे हों वहाँ, लेकिन तब भी वे अपने को ज़्यादा अच्छे माहौल में वे उन दूसरे शहरों में पाते हैं। देखिए, जब हम पटना के स्कूलों की बात करें, स्कूलों की खराब स्थिति की बात कर रहे हैं, हमने Miller School की चर्चा करी, Miller School की बात कर लीजिए, Patliputra School की बात कर लीजिए, पटना हाई स्कूल की बात कर लीजिए, Patna Collegiate की बात कर लीजिए, इनके एलुमनाई, पूर्ववर्ती छात्र बड़े बड़े स्थान पर हैं और बस एक पुकार का इंतजार करते हैं कि हाँ, आप उन्हें मौका दें, वे कुछ भी कर सकते हैं।
जी जी।
लेकिन बिहार की स्थिति ऐसी है कि यहाँ लोग कुछ होने नहीं देना चाहते। आपने नाम सुना होगा अनिल अग्रवाल का, वेदांता ग्रुप के जो प्रेसिडेंट हैं।
जी सर। जी।
और यदि हम बिहार के सबसे अमीर आदमी की बात करें तो किंग महेंद्र और संपदा प्रसाद, मतलब संपदा बाबू तो अब रहे नहीं, वासुदेव बाबू और उनकी फैमिली, मतलब एरिस्टो और एल्केम ग्रुप, ये दोनों बहुत ही छोटे पड़ते हैं अनिल अग्रवाल के सामने। तो अनिल अग्रवाल भी Miller School में ही पढ़े। कोई पाँच साल पहले का वाक्य है गरिमा, अनिल अग्रवाल आजकल लंदन में रहते हैं, स्टील और कॉपर में उनका नाम जानते ही हैं दुनिया में। तो अनिल अग्रवाल ने लंदन में रहते हुए कहीं भी किसी भी तरीके से Miller School की तस्वीर देख ली, मौजूदा बिल्डिंग की, तो उन्हें बड़ा रोना आया। रोना आया और उन्हें लगा कि नहीं, मैं जिस स्कूल में पढ़ा हूं उसकी बिल्डिंग इस दुर्दशा का शिकार है, ये बात ठीक नहीं। तो अनिल अग्रवाल ने कई इंटरव्यूज में कहे हैं कि वे कई रात तक सोचते रहे और फिर उन्होंने बिहार सरकार को ऑफर किया, अपने एक सीनियर जो इंडिया में उनके कंपनी के बड़े अधिकारी थे, उन्हें बिहार भेजा और उन्होंने ख्वाहिश व्यक्त की कि Miller School की इमारत को मैं सुंदर बनाना चाहता हूं, दुनिया के मानक के हिसाब से, जो स्कूल का मानक है उसके हिसाब से इसका निर्माण करा देना चाहता हूं, चाहे इसके लिए जितने करोड़ खर्च हो जाएं मुझे इस बात की चिंता नहीं है, और बदले में मुझे न किसी नाम की ज़रूरत है न किसी पहचान की ज़रूरत है। मैं ये नहीं चाहता कि आप स्कूल मेरे नाम कर दें या मेरे पिताजी के नाम कर दें या मेरे किसी परिवार वाले के नाम कर दें या किसी जो यहाँ निर्माण हो कोई कैंपस उसमें कोई नाम खुद जाए, बदले में उन्हें नहीं चाहिए था।
मतलब बदले में उन्हें कुछ नहीं चाहिए।
उनकी बस ख्वाहिश थी कि मैं जिस स्कूल में पढ़ा हूँ वो इस दुर्दशा में है। तो उनके जो उन्होंने जिस पदाधिकारी को नियुक्त किया, जिस ऑफिसर को नियुक्त किया अपनी कंपनी के, वे पटना में सेक्रेटेरिएट में दौड़ते रह गए कि संचिका भरी तो कभी बड़ा बाबू से मिलने को कहा जाता है, कभी डिप्टी सेक्रेटरी से मिलने को कहा जाता है, कभी डायरेक्टर से मिलने को कहा जाता है, कभी मंत्री से मिलने को कहा जाता। तो साल दो साल ऐसे ही गुजर गए और अंतिम में निराशा ही हाथ लगी। तो आप सोचिए, जो आपकी मदद को हाथ बढ़ाना चाहता है, आज आप बिहार में औद्योगिकीकरण की बात कर रहे हैं, आप बिहार की माटी में जन्मे लोगों से मदद भी नहीं लेना चाहते हैं। अब क्यों नहीं लेना चाहते हैं, यह सोचने की बात है और प्रत्येक बिहारवासी को इस बात को सोचना चाहिए। मैं जब इसी सिलसिले में बात कर रहा था तो पटना सिटी से मेरे एक व्यापारी मित्र आए हुए थे, मित्र हैं, व्यापार करते हैं।
जी।
तो पटना सिटी के भी दो बड़े स्कूल रहे हैं, एक मारवाड़ी स्कूल और दूसरा जालान स्कूल। ये दो स्कूल भी अपने ज़माने में बहुत शोहरत वाले स्कूल थे। और जब आप मारवाड़ी स्कूल की बात करते हैं तो नाम से ही मारवाड़ी है, तो समझ सकते हैं कि वहाँ मारवाड़ी बच्चों ने, आज वो स्कूल भी दुर्दशा का शिकार है, जीर्ण अवस्था में है, न इमारत सही है न नतीजा अच्छा है। तो जो मेरे मित्र आए थे होली के मौके पर बधाई देने, शुभकामना देने, मैंने उनसे ऐसी ही चर्चा कर दी और इसी रिजल्ट को लेकर चर्चा कर दी। तो उन्होंने कहा कि यदि मुझे मौका मिले और सरकार कहे, सरकार को ऐसे विषयों में समाज का सहयोग लेना चाहिए, तो मारवाड़ी स्कूल की स्थिति सुधारने के लिए वो दस दिनों में पाँच करोड़ रुपए की व्यवस्था कर सकते हैं। स्वयं अकेले नहीं, लेकिन हाँ, उस स्कूल से जो लोग भी जुड़े रहे हैं, चाहे वे पटना में रह रहे हों, चाहे मुंबई में रह रहे हों, चाहे कोलकाता में रह रहे हों, और सभी स्वेच्छा से दान देने को, क्योंकि देखिए जहां आप शिक्षा पाते हैं, बुनियादी शिक्षा पाते हैं, उसके प्रति आपका लगाव।
जुड़ाव तो जीवन भर का रह जाता है उसके साथ।
हाँ, देखिए जिंदगी में दो बातें बड़ी तसल्ली से कही जाती है, पहला स्कूल और पहला प्यार। तो इन दो चीज़ों को आप नहीं भूल सकती हैं गरिमा। लेकिन पता नहीं क्यों हम जिस रास्ते चल रहे हैं, हम बस इस बात से खुश हो जाते हैं कि इतने प्रतिशत छात्र छात्राएं पास हैं, लेकिन हम इस बात से संतुष्ट होने की कोशिश नहीं करते हैं कि जो स्कूल मानकों के हिसाब से, नतीजों के हिसाब से, शोहरत के हिसाब से, अपने पूर्ववर्ती छात्रों के हिसाब से बिहार के उत्कृष्ट स्कूलों में रहा है, आज वो स्कूल क्यों बर्बाद हो गया, आज वहाँ कोई क्यों नहीं पढ़ना चाहता है। और यदि कोई पढ़ना नहीं चाहता है तो आप कहते हैं कि गरीब के बच्चे पढ़ रहे हैं, तो गरीब के बच्चों को भी आप क्वालिटी एजुकेशन नहीं दे रहे हैं, उनके साथ नाइंसाफ़ी कर रहे हैं। यदि अमीर के बच्चे, मिडिल क्लास के बच्चे प्राइवेट स्कूल्स में चले गए और गरीब के बच्चे ही इन सरकारी स्कूलों में, पटना के शहरी स्कूलों में पढ़ रहे हैं, तब भी यह बात चिंता का है कि वहाँ उन्हें क्वालिटी एजुकेशन नहीं मिल रहा है। यदि क्वालिटी एजुकेशन मिल रहा होता तो जब रिजल्ट आया तो उन स्कूलों के बच्चे भी टॉपर्स लिस्ट में होने चाहिए थे। तो अब ये जो स्कूल हैं, बस इनकी इमारतें ही खंडहर नहीं हो रही हैं, यादें भी विलीन हो रही हैं।
और जो भी इनके पूर्ववर्ती छात्र हैं देश विदेश में, आप उनसे जब बात करेंगे तो उन्हें रोना आता है कि हम कैसे थे, हम कहाँ पहुँच गए हैं। तो देखिए, चिंता, चिंता का विषय है और सबों को इस बात पर गंभीरता से सोचना चाहिए। हम सिर्फ ये कहकर शांत नहीं बैठ सकते हैं, शांत बैठना भी नहीं चाहिए कि शिक्षा की स्थिति लालू यादव के ज़माने में ख़राब हुई। हाँ, ख़राब हुई, लेकिन आपने उसे दुरुस्त करने के लिए क्या किया? हाँ, सुधारी जा सकती थी, अरविंद केजरीवाल ने सुधार दिया ना।
सुधारी जा सकती थी।
तो आप सिर्फ क्वांटिटी की बात कर क्वालिटी से भागेंगे तो कभी भी नतीजे बेहतर नहीं आएंगे और यादें खोती चली जाएंगी।
पटना में तो ऐसा हाल है स्कूलों का, लेकिन जो और बच्चे अच्छा कर कर आए हैं, चाहे वो नालंदा के हों, खगड़िया से हों, जो टॉप किए हैं, औरंगाबाद के हों, उन्हें देखकर कैसा लगता है?
नहीं, देखकर बिल्कुल अच्छा लगता है, इतना अच्छा लगता है कि वो, लेकिन आगे पढ़ाई के लिए उन्हें बिहार में अवसर उपलब्ध कराना भी एक चुनौती है।
उसमें भी दिक्कत है। आपका पटना यूनिवर्सिटी पूरी तरह से एक मतलब अंत के कगार पर चला गया है, नैक उसको जाकर मान्यता रद्द करने की बात कर रहा है।
चला गया ना, च, हाँ चला गया ना, बस आ गए ना, आप मुद्दे पर आ गए ना।
बिल्कुल
जब आप बुनियाद खोएंगे तो फिर आगे चलकर इमारत और भी ढहती चली जाएगी, हाँ? जब बुनियाद ही कमज़ोर हो जाएगी। मैं तो कहता हूँ नीतीश कुमार जी से कि वे जिस स्कूल में पढ़े हैं, बख्तियारपुर का स्कूल है श्री गणेश उच्च विद्यालय, कम से कम एक मॉडल स्कूल के रूप में उसे ही डेवलप करें ताकि एक उदाहरण बने।
जी,
वो भी स्कूल अपने ज़माने में एक बेहतर स्कूल था, लेकिन आज स्कूलों की स्थिति क्या होती जा रही है। हम्म। आप जब कभी बात करेंगे पुराने लोगों से तो उन्हें रोना आएगा, कहाँ चला गया Patliputra School का गौरव, कहाँ चला गया Miller School की प्रतिष्ठा, कहाँ चला गया पटना हाई स्कूल, कहाँ चला गया Bankipur girls school. Bankipur girls school क्या स्कूल था, आप सोच नहीं सकते।
पूरे बिहार में एक समय में चर्चा थी, लोग चाहते थे एडमिशन कराना।
हाँ हाँ, बाकी एडमिशन जो भी लड़कियां थीं, क्या उस स्कूल की चमक थी? हाँ, वहाँ एडमिशन होने का मतलब था, यदि नोटरडम कोई अपने क्लास का स्कूल था तो बिहारी बच्चे जिनका एडमिशन वहाँ नहीं हो पाता था वो फख्र करते थे कि मैं Bankipur Girls स्कूल की छात्रा हूँ। लेकिन आज क्या किसी भी सरकारी स्कूल के जो पटना में पढ़ने वाले छात्र हैं फख्र कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं। वो गौरवान्वित भाव से नहीं बता सकते हैं कि मैं इस स्कूल का विद्यार्थी हूँ और मेरे प्रिंसिपल फलां हैं। तो ये स्थिति है, इस पर सोचने की बात है गरिमा।
बिल्कुल, चाहे आ, किसी भी एग्ज़ाम का रिज़ल्ट आए, सरकार को ज़रूरत है कि एक बढ़िया एनालिसिस करे, देखे कि कौन सा स्कूल बेहतर परफॉर्म कर रहा है। आ, ऐसा नहीं हो सकता कि आप केवल बिहार के स्वर्णिम इतिहास को याद करके खुश रहें और बीते दिनों जो भी बिहार में हुआ हो उसको याद कर रोते रहें।
अभी भी आपके पास मौका है, आप कई चीज़ें सुधार सकते हैं। जैसा कि आपने कहा कि क्वांटिटी के जगह में अगर आप क्वालिटी ऑफ एजुकेशन पर ध्यान देंगे तो बिहार का इतिहास एक बार फिर से दोहराया जा सकता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
Live Cities के साथ आप बने रहें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लेटेस्ट अपडेट्स के लिए Facebook पेज को लाइक करें, साथ ही साथ आप हमें Twitter पर भी फॉलो कर सकते हैं। धन्यवाद।
धन्यवाद।